तो क्या जहासी के रानी भीक मांग रही थी? क्या कह रहे हो सर? मनलब क्या बोल रहा है? अरे यार कंगना ने काई कि 1947 में जो हमें आजादी मिली जिसके लिए जहासी के रानी समेट लंबे टाम तक लोग सवतनता संग्राम आजादी की लड़ाई लड़ते रहे वो भीक में मिली तो जहासी के रानी भीक के लिए लड़ लगी थी तो मलब उन्होंने भीक में वो रोल के जिसके लिए नैशनल आवर्ड लेगी हो कमाल है कंगना कंगना रनाओद को पदमश्री मिला और पदमश्री मिलने के बाद उन्होंने बताया कि 2014 में भारत को आजादी मिली ते यार मैं क्या होनु हूँ 2014 से पहले कंगना को दो नैशनल अवाड मिलते गुलामी के टाइम पर मैंना ने पूरी हिस्ट्री मतल दी है ऐसा कोई भी हिस्टारियन सामने कितने भी हिस्टारियन सायों लेकिन करें रोल से बड़ा हिस्टारियन कोई नहीं क्या भाइन दिया यह तो मजाक की बात भी नहीं हैं यह तो बाव Chapter का कि वह आजारी नहीं थी जो उनिस सो सैन्ती आलेस में मिली वह भी थी और जो आजादी मिली है वह 2014 के बात मिली एक tv-genal को बान दिया का ने और खासब estimation जिस पर हमें मजाक में उन्हा पहुआए इन्हों लिए बैखा उन्हों को यह नहीं लगा है यह वह, अब कंगना की हर बात पे का यही मतलम निकालते हैं कि इस पर बस तालिया बजा के बस बात खतम करती जाए लेकिन यह तोड़ा शर्मनाक है मुझे तो सब्स है या गालिया मुझे तो समझ में नहीं आया यह जो स्टेटमेंट है ऐसा स्टेटमेंट तो कोई पौलिटिकल पार्टी भी नहीं देती और कंगना ने बयान देखे का कि आप देखना इस बात पर मुझे और दस केस हो जाएं मतलब उनको पता था सोच समझ के बयान दिया और कब दिया है मतलब लाखों लोगों ने इस देश की आजादी के लिए अंग्रेजों के खिलाफ जो 77 संग्राम था लाखों लोगों ने कितने वलिदान दिये शहीद हुए लोग मारे गए जेल गए और चलती रही ये पाक उन सब की बिजज़ती उन सब का अपमान करते हुए ये बयान दिया है कि वह भीक में मिली जाहें गांदी जीयों चाहें नेता जी सुभाशन बोसों चाहें अपने सरदार पटेलों मतलब सब लोग जितने भी freedom fighters थे सब का बलीदान वेर्थ है क्योंकि कंगना सब्सक्रावन के संग्राम पर मनी करने का जहांसी की रानी पर बना चुकी है जहांसी की रानी यह जहांसी की रानी हो गई है जहांसा दे रही है जहांसा दे रही है इसका मतलब यह है कि जिस पे इन्होंने बायोपिक बनाया जहांसी की रानी वह भीक मांग रही थी अंग् कुछ तो गर बड़ा क्योंकि ऐसे स्टेटमेंट बीजेपी के लीडर्स नहीं दे रहें ऐसे स्टेटमेंट कोई भी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर्स नहीं दे रहें जब देश की सरकार खुद भारत की आजादी के 75 वश पूरे उन्हें पे आजादी का अमरित महुतसर मनारी इतने सारे समारों हो रहें खुद प्यम मोदी जब भाशन देते हैं हमेशा देश की आजादी की सुटंतरा संग्राम की और बड़े बड़े नेता जिन्होंने आजा के से बाते करते हैं मुझे बताइगे कि कोई पॉलिटिक्स में आने का कुछ है क्या इनका इनका इतने इडियोटिक और मैं साब बोला हूं इडियोटिक स्टेमें भी नहीं है क्योंकि आजादी हमको भीक में मिली और खुद बीजेपी के आजकल बागी संसद हुए है आत्मा गांदी जी के त्याग और तपस्या का अपमान कभी उनके हत्यारे का सम्मान और अब शहीद मंगल पांडे से लेकर रानी लक्षमी भाई भागत सिंग चंद्शेकाराजाद नेता जी सुभाज चंद्र बोज और लाखों स्वतंता सेनानियों की कुर्बानियों का इस सोच को मैं पागलपन कहूं या देशद्रू ये तो बीजेपी के MP आजकल बागी हुए हुए है लेकर अभी भी बीजेपी के MP है वनुगादियों मुझे बताइए ये ऐसा स्टेट्मेंट जो कंगना रनौत ने दिया उसको डिफेंट कौन ही कर पाएगा उसको डिफे जो इतनी बड़ी स्टार हैं हम उनको अभी भी स्टार मांते हमने उनकी जो अभी रीसेंट फिल्म आई ती बिल्क की खूब तारीफ की जिसके बड़ मैं कहना ये चाहता हूं कि अभी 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 पदमिश्री संमान मिला है उससे वहले नेशनल अवार्ड मिल कुछ कुछ तो बघान अभी आउसे बया बहादूरो जो हते है है जातर वह नो हुंक चाहता ही अप तो तो अच्छा कासा काम कर रहे हो काम की भी तारिफ हो और सरकार भी दे आज़कर आणिए आपटी मैं और किकर अजो जो लोग्न को पसंदी करते आ कैन एक्टिंग से परे है और अगर मुझे समझ में नियारा कि मैं तो चाहूंगा कि अगर कंगना रनौत के फैंस हैं तो वो फैंस कॉमेंट सेक्शन में आकर इस स्टेट्मेंट को डिफेंड करके दिखाईए बताइए थोड़े हमारे और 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 आजादी का सवाजादी के 75 साल पूरा जो सरकार कर रही है एक साल भर कि समारो उसको भी ध्यान में रखिए और ये पदम श्री कंगना रनौत का बयान है पदम श्री एक इजट होती है सम्मान के साथ ये बयान उस इजट से कतई में नहीं खाता तो आप मुझे बताईए आगे से अब इस कि स्टेंडर्ड पर जाकर बैढ़नी है हां मतलब हम नाम किसी का क्यों लें लेकिन ये कंगना को ये बयान ज़्यादा शर्म आकर मतलब उनके स्टेचर के लिए उनके स्टेचर के लिए